हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है दिल्ली सल्तनत का प्रशासन। और इस आज की क्लास में हम इसके साथ एक और टॉपिक भी देखेंगे। तो अपना पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, दिल्ली सल्तनत, उसका प्रशासन। तो इसमें फ़र्स्ट क्वेश्चन है, इतिहासकार बर्नी ने दिल्ली के सुल्तानों के अधीन भारत में शासन को वास्तव में इस्लामी नहीं माना क्योंकि इसका क्या रीज़न था? अधिकतर आबादी इस्लाम का अनुसरण नहीं कर रही थी इसीलिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्तनत काल के अधिकांश अमीर एवं सुल्तान थे तुर्क वर्ग के, ठीक है। अब आपको सुमेलित करना है। दीवान ए बंदगान फिरोज तुगलक, दीवान ए मुस्तखराज अलाउद्दीन, दीवान ए कोही मोहम्मद तुगलक, दीवान ए अर्ज बलबन, ठीक है। अगेन आपको सुमेलित करना है दीवान मुस्तखराज, जो कि आपने यहाँ पे भी देखा अलाउद्दीन खिलजी से रिलेटेड है, ये राजस्व विभाग था, ठीक है। दीवान ए अमीर को ही मोहम्मद बिन तुगलक कृषि विभाग, दीवान खैरात की स्थापना की थी फिरोज तुगलक ने, दान विभाग, और दीवान रियासत ये अलाउद्दीन खिलजी द्वारा इस्टेब्लिश्ड था, जो कि बाजार नियंत्रण व्यवस्था से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये सब आपको पता होने चाहिए कि कौन सा किसने इस्टेब्लिश किया था, किसके शासनकाल में इस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगेन आपको सुमेलित करना है। दीवान अर्ज सेना विभाग से संबंधित, दीवान रिसालत धार्मिक मुद्दों से संबंधित, दीवान इंशा सरकारी पत्र व्यवहार से संबंधित, दीवान वजारत वित्तीय मामलों से संबंधित, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह राजवंश जिसके अंतर्गत वजारत का चरमोत्कर्ष हुआ, तो वो राजवंश था तुगलक राजवंश। नेक्स्ट है, भूमि उत्पाद पर लगने वाले कर को इंगित करता है खराज, उश एवं मुक्तई। भारत का मध्यकालीन शासक जिसने इक्ता व्यवस्था आरंभ की वो था इल्तुतमिश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोच्च ग्रामीण अधिकारी था चौधरी। शर्ब कर लगाया जाता था सिंचाई पर। जवातिब का संबंध था राज्य कानून से। हदीस है एक, हदीस क्या है? इस्लामिक कानून है एक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्तनत काल में फवाजिल का अर्थ था इक्तादारों द्वारा सरकारी खजानों में जमा की जाने वाली अतिरिक्त राशि। नेक्स्ट है, सल्तनत काल की दो मुद्राओं के नाम बताने हैं आपको, जीतल और टंका। ये किसने इस्टेब्लिश की थी? इल्तुतमिश ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टंका नामक चांदी का सिक्का चलाया था इल्तुतमिश ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
नेक्स्ट है, सल्तनत काल के सिक्के टंका, शशगनी एवं जीतल थे। ये चांदी और तांबे के थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम अंकित हुआ अलाउद्दीन मसूद शाह के सिक्कों पर, ठीक है। अब नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है दिल्ली सल्तनत, इसकी कला एवं स्थापत्य, ठीक है। तो इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन है, अलाई दरवाज़ा का निर्माण करवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी तथा फिरोज शाह तुगलक में से वह जिसने कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया, ठीक है, वो था अलाउद्दीन खिलजी जिसने निर्माण में योगदान नहीं दिया, क्योंकि कुतुब मीनार सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्टार्ट करवाई थी, कंप्लीट इल्तुतमिश ने करवाई थी, और कुछ सालों बाद उसकी चौथी मंजिल जो क्षतिग्रस्त हो गई थी उसको ठीक करवाना और पांचवी मंजिल फिरोज शाह तुगलक ने बनवाई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह सुल्तान जिसने कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल का निर्माण करवाया वो था फिरोज शाह तुगलक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत में प्रथम मकबरा जो शुद्ध इस्लामी शैली में निर्मित हुआ था वो था बलबन का मकबरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिल्ली सल्तनत की कला और साहित्य से रिलेटेड। स्थापत्य एवं नगरों के निर्माण का सही कालक्रम है कुतुब मीनार, तुगलकाबाद, लोधी गार्डन और फतेहपुर सीकरी, ठीक है। टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग ये इस सीक्वेंस में स्टेब्लिश किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता थे अभी कवि। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ निर्मित हुआ किसके शासनकाल में निर्मित हुआ? राणा कुंभा के शासनकाल में। नेक्स्ट है आपको सुमेलित करना है स्थल और स्थापत्य, ठीक है। दिल्ली रिलेटेड है कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद से, जौनपुर अटाला मस्जिद, मालवा जहाज महल, गुलबर्गा जामा मस्जिद, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे, फिर से आपको सुमेलित करना है वास्तुशैली और संबद्ध राजवंश को, ठीक है। मेहराब की निचली सतह पर कमलकली की झालर, ये खिलजी वंश से रिलेटेड है। अष्टभुजी मकबरों का उदय, ये तुगलक वंश से रिलेटेड है। स्तंभों में बोधी गोई का प्रयोग विजयनगर से रिलेटेड और झुकी हुई दीवारों के साथ विशाल मुख्य द्वार, ये शर्की से रिलेटेड है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हमने ये दो छोटे-छोटे टॉपिक्स देखे। हम अपनी नेक्स्ट क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। Okay, thank you.